तो दोस्तों आज हम सैम्पलिंग थियरी के अंदर आज हम स्मॉल सैंपल टेस्ट देखने जा रहे हैं। ऑलरेडी इसके ऊपर पहले अगर आप ध्यान से अगर मेरे लेक्चर को अगर आप देखते होंगे तो मैंने लार्ज सैंपल टेस्ट के ऊपर लेक्चर बना दिया है, जिसके अंदर हमने जेड डिस्ट्रीब्यूशन देखा था। यहाँ पे हम टी डिस्ट्रीब्यूशन देखने जा रहे हैं और ये लेक्चर नंबर फर्स्ट है, मतलब इसमें और लेक्चर्स आएंगे। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसके अंदर आपको क्या-क्या चीजें याद रखना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको एस का फॉर्मूला याद रखना है, जिसको आप सिग्मा वहां पे बोलते थे। सेम फॉर्मूला बहुत ईजी है दोस्तों, अंडर रूट याद रहना है, समीशन ऑफ यहाँ पे क्या करना है आपको मीन का डेविएशन लेना है। मीन डेविएशन मतलब x माइनस एक्स बार का होल स्क्वायर, और दोस्तों नीचे क्या आएगा एन। अब देखो ये पूरा का पूरा फॉर्मूला आपके दिमाग पे बैठ गया, बस ये फॉर्मूला एक बार अपने दिमाग में आप बिठा लो। देन दोस्तों आप टी का जो फॉर्मूला है, जैसे आपका जेड का फॉर्मूला था सेम फॉर्मूला है दोस्तों। देखो वहां पे एक्स बार था सेम है, माइनस म्यू था सेम है, बस नीचे चेंजेस आपको दिख रहा है। वहां पे सिग्मा था, यहाँ पे मैं एस ले रहा हूँ, उसका मतलब भी सिग्मा ही होता है। वहां पे दोस्तों divide by under root of N था, यहाँ पे एन माइनस वन है, ये बस चेंजेस है। अब दोस्तों उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, जो हमारे पास टेबल्स की वैल्यू है तो हमें उसका क्या करना है, अगर ये नेगेटिव आंसर आ रहा है तो भी उसको मॉड में लेके पॉजिटिव कर देना है। तो ये जस्ट आपको पता होना चाहिए। हाँ, ये मेरा क्लू अगर आप याद रखोगे तो मैक्सिमम चीज़ों का आंसर आप दे सकते हो। यहाँ पे अगर आप जो भी वैल्यू आएगा उसका वैल्यू अगर समझो अल्फा टी अल्फा के वैल्यू से लेस देन है, अगर इस केस में आया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारा हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड रहेगा। और अगर हमारा इसका वैल्यू दोस्तों टी अल्फा के वैल्यू से अगर ग्रेटर आया तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो हाइपोथेसिस है दोस्तों रिजेक्टेड है। और यहाँ पे आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालना होगा। डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालने के लिए आपको हमेशा ये फॉर्मूला यूज करना है दोस्तों, v which is equal to n minus one. N यहाँ पे आपको पता है कि स्मॉल सैंपल हम कब यूज करते हैं, जब n का जो वैल्यू है दोस्तों लेस देन थर्टी रहेगा। अगर थर्टी से अगर छोटा वैल्यू दिखाई दे रहा है तो वहां पे हम क्या करेंगे दोस्तों, स्मॉल सैंपल यूज करेंगे। अगर ग्रेटर देन थर्टी या थर्टी दिखाई दे रहा है तो हम लार्ज सैंपल यूज करते हैं। तो यहाँ पे आप बस एन का वैल्यू रखो और यहाँ पे आपको वी का वैल्यू मिल जाएगा, और वहां से आप अल्फा मतलब वहां से आप क्या कर सकते हो दोस्तों, रैंडमली आप टी का वैल्यू क्या कर सकते हो, फाइंड आउट कर सकते हो। तो चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीजों को सॉल्व करते हैं। अब देखो आपके दिमाग में सभी चीजें फिट हो चुकी हैं। अब देखो इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करते हैं। रैंडम सैंपल ऑफ साइज, देखो साइज हमें पता चल गया लेस देन थर्टी है, तो दोस्तों यहाँ पे एन इक्वल टू कितना आ गया दोस्तों सिक्सटीन। और जो सैंपल साइज के अकॉर्डिंग जो मीन दिया रहता है उसको हम एक्स बार लेते हैं। तो आगे देखो sixteen from normal population, so a mean of, देखो यहाँ पे समथिंग हमें दिया है, तो हम इसे क्या लेंगे दोस्तों, हम इसे हम लेंगे वन जीरो थ्री और पॉइंट चमक रहा है यार सेवन पॉइंट फाइव, हाँ सेवन फाइव सेंटीमीटर। अब मैंने आपको हमेशा बोला था देखो लेस देन थर्टी दिखाई दिया तुरंत समझ जाना कि स्मॉल सैंपल हमें यूज करना है। अब दोस्तों देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे हमें कुछ दिया है, sum of the square of deviation from mean, direct हमें दिया है दोस्तों, मतलब हमें क्या गिवन दिया है पता है, सम मतलब समेशन, Sum of the square square deviation from mean, deviation from mean मतलब x माइनस एक्स बार, इसका डायरेक्ट अपने को आंसर दिया है दोस्तों 843.75 सेंटीमीटर स्क्वायर। और दोस्तों can we say that the population has mean, मतलब पॉपुलेशन मीन है तो इसको हम म्यू लेंगे दोस्तों 108.75 सेंटीमीटर। तो हमें ये बताना है कि आप पॉपुलेशन का मीन ये है कि नहीं है। तो अब हम वन बाय वन अपने स्टेप वाइज चीज़ों को सॉल्व करेंगे। सेम सम जैसे आपने पीछे लार्ज सैंपल का सॉल्व किया वैसे ही है, बस यहाँ पे आपको बहुत अच्छे से चीज़ों को ध्यान देना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, हम क्या करेंगे, एस का वैल्यू निकाल लेते हैं, क्योंकि हमें इसके लिए एस की वैल्यू की जरूरत है। तो एस का वैल्यू क्या है दोस्तों, फॉर्मूला आपको पता है, अंडर रूट है summation of x minus x bar का होल स्क्वायर अपॉन एन था। तो यहाँ पे अगर हम समीशन लेते हैं तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, 843.75, और अगर मैं एन के वैल्यू की बात करूँ तो एन का वैल्यू दोस्तों कितना है, 16 है। तो s which is equal to क्या आएगा दोस्तों, तो सेम आपके पास कैल्सी है, आप कैल्सी का पूरा फायदा उठाओ। तो देखो यहाँ पे 843.75 डिवाइड बाय 16, तो विच इज इक्वल टू दोस्तों 7.2618 आ रहा है, मैं इतना लिख के रख रहा हूँ। तो ये अपना वैल्यू आ गया। अब ये अपना वैल्यू आने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, सेम वैसे ही जाना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सेम अपना स्टेप हम क्या करते हैं यहाँ पे, सबसे पहले हम यहाँ पे नल हाइपोथेसिस लेंगे, नल हाइपोथेसिस, और इसमें हम म्यू नॉट को हम कितना कंसिडर करेंगे, इसको हम नल हाइपोथेसिस को हम एच नॉट भी लेते हैं, और यहाँ पे हम mu which is equal to कितना है 108.75, हाँ। और यहाँ पे हम अल्टरनेटिव, देखो हम ले रहे हैं अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। अब देखो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को हम एच ए ले रहे हैं, और यहाँ पे mu is not equal to 10875। अगर हमारा हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड आया तो समझ जाना ये हमारा म्यू का वैल्यू परफेक्ट है, अगर रिजेक्टेड आया तो समझ जाना ये परफेक्ट नहीं है। अब दोस्तों इसके बाद हम क्या करते हैं, जैसे ये हो जाता है तो इसके बाद हम किसका वैल्यू निकालते हैं दोस्तों, टी का वैल्यू निकालते हैं। द वैल्यू ऑफ टी, अगर आप ध्यान से देखोगे तो टी का वैल्यू क्या था दोस्तों, x bar minus mu upon S upon under root of S minus one. Yes, x bar क्या है दोस्तों, 103.75 माइनस म्यू का आंसर कितना है दोस्तों, 108.75, एस का वैल्यू कितना है 7.2618, और अंडर रूट में अगर मैं जो वैल्यू लूँ तो क्या है दोस्तों 16 माइनस वन। तो यहाँ पे परफेक्टली जो हमारे पास वैल्यूज आए हैं वो मैं सेम लिख रहा हूँ, 103.75 माइनस 108.75 अपॉन जो मेरा आंसर आया था इसका वही मैंने डायरेक्ट लिख दिया अंडर रूट ऑफ 16 माइनस वन। तो परफेक्टली हमें आंसर यहाँ पे दोस्तों मिल रहा है minus two point six six seven ऐसे ले लो। और हम, मैंने क्या बोला था, इसके बाद आप इसको मॉड फॉर्म में ले लो। मॉड फॉर्म में ये पॉजिटिव हो जाएगा टू पॉइंट सिक्स सेवन इसका आंसर आया। अब ये आंसर आने के बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे आप चाहिए तो हेडिंग डाल सकते हो टेस्ट ऑफ स्टैटिस्टिक्स, ये भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। अब हम क्या करते हैं, लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस। अब देखो दोस्तों लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस के लिए हम यहाँ पे अल्फा का जो वैल्यू है दोस्तों वो क्या कंसिडर करते हैं, आपको पता है alpha which is equal to हम क्या लेंगे फाइव परसेंट। फाइव परसेंट मतलब आपको पता है जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो इसी को आप लिख सकते हो जीरो पॉइंट जीरो फाइव। और अगर फाइव परसेंट पे देखो, फाइव परसेंट पे हमारा टी का वैल्यू क्या है दोस्तों, पर उसके पहले आपको किसका वैल्यू निकालना है दोस्तों, वी का। वी का वैल्यू क्या आएगा, एन माइनस वन, एन कितना है sixteen minus one which is equal to fifteen. तो मतलब फिफ्टीन पे टी फिफ्टीन का वैल्यू क्या है दोस्तों, T fifteen which is equal to हमारा आंसर कितना है दोस्तों टू पॉइंट वन थ्री वन। तो ये हमारा परफेक्ट आंसर हमें मिल गया। अब ये आंसर मिलने के बाद दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि मैं यहाँ पे सॉल्व कर दूँ चीज़ें। हाँ, अब इसके बाद आप क्या करोगे दोस्तों, यहाँ पे जो आपका टी का वैल्यू है और यहाँ पे आपके टी फिफ्टीन का जो वैल्यू है, दोनों में से ग्रेटर वैल्यू कौन सा दिख रहा है। देखो ये आपका टी का वैल्यू है और ये टी फिफ्टीन का वैल्यू है, तो दोनों में से ग्रेटर ये वैल्यू दिख रहा है दोस्तों, तो ये वैल्यू क्या है, ग्रेटर है। और ये वैल्यू ग्रेटर है तो हमने स्टार्टिंग में आपको बोल दिया है कि जब भी अगर ये वैल्यू ग्रेटर है तो हमारा क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। तो अगर हमारा अल्फा वाला वैल्यू ग्रेटर होता तो एक्सेप्ट हो जाता। तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, hypothesis is rejected, direct by direct लिख दो भाई, रिजेक्टेड है। And therefore we can not say the mean of the population is 108.75 centimetre. तो भाई सीधा सीधा हमने ये क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। अब देखो ये क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर रहे हो इस तरह का, ये बहुत बार क्वेश्चन इस तरह का पूछा गया है भाई, अच्छे से सॉल्व करना, अलग अलग आपको रैंडम वैल्यूज दिए रहेंगे। अब इसके अकॉर्डिंग अगर आपको इसके स्टेप्स को अगर आपको सॉल्व करना है तो इसका एक प्रॉपर स्टेप्स आपके दिमाग में मैं बिठा देना चाहता हूँ। इस केस में देखो आपको जो वैल्यूज दिए उसको आप एक्स लो, फिर उसके बाद क्या आप फाइंड आउट करो दोस्तों, आप डी, डी कैसे फाइंड आउट हो, एक्स माइनस मिडल वैल्यू ले लो या कोई भी वैल्यू ले सकते हो। देन दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है, डी का स्क्वायर लेना है, सेम ये वाला जो पार्ट है इसका भी आप स्क्वायर कर दो। अब दोस्तों यहाँ पे आप समीशन ऑफ डी का आंसर निकालो, यहाँ पे समीशन ऑफ डी स्क्वायर का मतलब इसका भी पूरा प्लस इसका भी पूरा प्लस आपको निकालना है। एंड दोस्तों इसके बाद ये पूरा का पूरा आंसर आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे एक्स बार का वैल्यू निकालना है। एक्स बार का वैल्यू क्या आएगा, A plus summation of D square upon N, ये फॉर्मूला है सीधा सीधा। अब दोस्तों ये अगर आपने निकाल दिया तो इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, summation of X minus x bar का होल स्क्वायर निकालना, summation of x minus x bar whole square which is equal to, अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे समीशन ऑफ डी का स्क्वायर आएगा माइनस यहाँ पे समीशन ऑफ डी लिखना है और उस पूरे का होल स्क्वायर लेना है और डिवाइड बाय एन। तो ये परफेक्ट फॉर्मूला रखना। अब चलते हैं दोस्तों सम की ओर। सेम मैं जा रहा हूँ ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करने। अब ये वाला जब मैं क्वेश्चन सॉल्व करूंगा तो मुझे, मैंने बोला कि टेबल्स बनाने पड़ेंगे और ये टेबल को थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूँ। अब देखो दोस्तों, इस टेबल के अंदर एक और टेबल है और मैं चाहूंगा कि ये टेबल बीच में ही ले लूँ मैं। अब ये मैंने बीच में ले लिया। अब दोस्तों देखो, पहला तो मैं यहाँ पे सभी वैल्यूज लिखूंगा तो ये तो रहने देता हूँ। कितने हैं, वन टू नाइन है ना, तो देखो यहाँ पे दो वैल्यूज हो गए, टोटल चार वैल्यूज हो गए, सिक्स और सेवन। देखो देखते हैं कितना हुआ, one two three four five six seven eight, और लास्ट में अपने को समीशन भी चाहिए। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने x लिया, यहाँ पे देखो मैं, मैं क्या ले रहा हूँ दोस्तों, d ले रहा हूँ। D कैसे फाइंड आउट होगा, x माइनस, देखो यहाँ पे वैल्यू क्या है, फोर्टी फाइव है, फोर्टी सेवन है, फिफ्टी है, फिफ्टी टू है, फोर्टी एट है, फोर्टी सेवन है। वीडियो को लाइक भी कर देना यार, फोर्टी नाइन है, फिफ्टी थ्री है और फिफ्टी वन है। अब मैं क्या करूँगा पता है, यहाँ पे जो वैल्यू लूंगा ना माइनस, इसमें से कोई भी एक वैल्यू ले लो, पर बीच वाला देखो, अगर ये, ये लास्ट वाले हो गए, ये सेकंड लास्ट वाले हो गए, ये वाले थर्ड लास्ट हो गए, ये वाले फोर्थ लास्ट हो गए, तो बीच में जो वैल्यू वो ले लो, या रैंडमली कोई भी वैल्यू ले सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। तो अगर समझो मैंने यहाँ पे बीच वाला वैल्यू फोर्टी एट ले लिया, तो यहाँ पे अगर मैं डी का स्क्वायर ले रहा हूँ तो एक्स माइनस फोर्टी एट का स्क्वायर। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, एक्स माइनस फोर्टी एट मतलब फोर्टी फाइव माइनस फोर्टी एट करना है। तो देखो forty five minus forty eight minus three, मुझे पता है कि आपको डायरेक्ट आंसर आता है, पर कैल्सी का ही यूज करो। Forty seven minus forty eight minus one, fifty minus forty eight two, fifty two minus forty eight four, forty eight minus forty eight zero, forty seven minus forty eight minus one, forty nine minus forty eight one, fifty three minus forty eight अगर आप करने जा रहे हो तो फाइव आएगा दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे fifty one minus forty eight three आएगा। तो यहाँ पे परफेक्टली हमने पूरे के पूरे वैल्यूज को हमने क्या कर दिया दोस्तों, सॉल्व कर दिया। अब आप यहाँ पे क्या करो पता है, इसका सम भी निकाल दो, मतलब ये पूरे वैल्यूज का सम देखो, minus three minus one plus two plus four plus zero minus one plus one plus five plus three.
तो समथिंग इसका जो एडिशन आया दोस्तों वो टेन आया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद आपको ये वाला पार्ट जस्ट इसका स्क्वायर क्या आएगा दोस्तों नाइन, इसका वन, इसका फोर, इसका सिक्सटीन, इसका जीरो, इसका वन, इसका वन, इसका ट्वेंटी फाइव, इसका नाइन, स्क्वायर लेना है आपको। तो देखो nine plus one plus four plus sixteen plus one plus one plus twenty five plus nine. तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे आंसर कितना है दोस्तों सिक्सटी सिक्स। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, देखो यहाँ पे ये हो गया। अब आप यहाँ पे क्या करोगे दोस्तों, समीशन ऑफ डी का वैल्यू कितना आया दोस्तों टेन है। समीशन ऑफ डी स्क्वायर का वैल्यू कितना है दोस्तों सिक्सटी सिक्स है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले एक्स बार निकालूंगा, क्या आएगा दोस्तों ए प्लस, यहाँ पे ए प्लस और क्या आएगा दोस्तों summation of summation of D upon N. यहाँ पे अगर मैं ए के वैल्यू की बात करूँ तो हमने ए का वैल्यू कितना लिया है दोस्तों 48, समीशन ऑफ डी का वैल्यू कितना है दोस्तों 10 है, एन का वैल्यू कितना है दोस्तों, नंबर ऑफ सैंपल कितने थे 9 थे। तो फाइनली हमारे पास कैल्सी है। अब इसका आंसर निकाल सकते हो। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों 48 प्लस यहाँ पे टेन बाय नाइन और समथिंग इसका आंसर दोस्तों 49.11 आया। अब ये पार्ट होने के बाद अब हमें क्या करना है दोस्तों, अपने पास एक्स बार आ गया है। अब हमें आगे के स्टेप्स की ओर बढ़ना है और आगे के स्टेप्स की ओर अगर मैं बढ़ता हूँ तो दोस्तों अब मुझे क्या करना है, summation of x minus x bar का होल स्क्वायर निकालना है, जिसका फॉर्मूला बहुत ईजी है। समीशन ऑफ डी का square minus summation of D का होल स्क्वायर, यहाँ पे गलती मत करना, डिवाइड बाय एन। बहुत सारे लोग यहाँ पे समीशन ऑफ डी का स्क्वायर ही लिख देते हैं। अब देखो समीशन ऑफ डी का होल स्क्वायर कितना है दोस्तों 66 है, ये देखो ये माइनस यहाँ पे समीशन ऑफ डी कितना है बस उतना लिखो, 10 लिखो और उसका स्क्वायर लिखो, ये गलती मत करना। और एन कितना है दोस्तों 9। तो फाइनली अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मेरा आंसर कितना आएगा दोस्तों, देखो 66 माइनस 100 डिवाइड बाय 9, तो फाइनली हमारा जो आंसर है दोस्तों 54.89, ये हमारा परफेक्ट आंसर। अब दोस्तों ये होने के बाद अब आप उन्हें एस निकाल सकते हैं। एस का आंसर क्या आएगा दोस्तों, summation of x minus x bar का होल स्क्वायर अपॉन यहाँ पे हम क्या लेंगे दोस्तों, एन लेंगे। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो इसका आंसर कितना है 54.89 डिवाइड बाय एन कितना है दोस्तों 9। तो देखो यहाँ पे जो आंसर है डिवाइड बाय 9, तो फाइनली हमें कितना मिल रहा है आंसर 2.4695। अब हमें एस भी मिल गया। अब दोस्तों सेम आप जैसे आपने प्रीवियस सम सॉल्व किया था पूरा का पूरा सेम स्टेप, कोई चेंजेस नहीं। प्रीवियसली आपने सम कैसे सॉल्व किया था दोस्तों, आपने क्या लिया था, नल हाइपोथेसिस, एच नॉट, जिसमें हम mu which is equal to, हाँ थोड़ा सा हमें सम को अच्छे से पढ़ना होगा। देखो अगर आप सम को अच्छे से पढ़ते हो तो आपको कुछ चीज़ें यहाँ पे समझ में आती है। देखो यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे mean of nine item differ significantly from assume population mean को हम हमेशा क्या लेते हैं, म्यू लेते हैं। तो यहाँ पे हमें म्यू का आंसर पता चल गया, म्यू कितना है 47.5। और हमें ये चेक करना है क्या ये मीन परफेक्ट है कि नहीं है। तो इसे अगर हमारा हाइपोथेसिस एक्सेप्ट हो जाएगा तो परफेक्ट है, नहीं एक्सेप्ट होगा तो रिजेक्ट हो जाएगा, तो ये परफेक्ट नहीं है। तो दोस्तों देखो यहाँ पे नेक्स्ट है अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस अगर मैं कंसिडर करूँ तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, एच ए, ये एच नॉट है। तो अगर मैं यहाँ पे कंसिडर करूँ तो mu is not equal to 47.5। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद दोस्तों ये दोनों पार्ट हो गए। अब ये दोनों पार्ट होने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे अब निकालेंगे टी का वैल्यू। फॉर्मूला याद है, X bar minus mu upon S upon under root of N minus one. तो यहाँ पे एक्स बार का वैल्यू क्या है दोस्तों, the value of X bar is 49.11 minus mu का वैल्यू कितना है, the value of mu is 47.5 और एस का वैल्यू कितना है दोस्तों 2.4695 और अंडर रूट ऑफ एन कितना है दोस्तों नाइन माइनस वन। तो यहाँ पे देखो मैं सेम वैल्यू ले रहा हूँ, 49.11 माइनस 47.5 डिवाइड में आंसर जो हमारा आया था और under root nine minus one. तो परफेक्टली अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारा टी का जो वैल्यू आया दोस्तों 1.84 आया, और अगर मैं इसको मॉड फॉर्म में लूँ भी तो भी ये वैल्यू उतना ही रहेगा, कोई चेंजेस नहीं है। अब ये होने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पे डिग्री ऑफ फ्रीडम वो सब आपको पता है, 9 आइटम है, तो अगर अपने को v का वैल्यू निकालना था n minus one, nine minus one कितना आएगा 8, और टी एट का अपने को वैल्यू दिया है 5% पे, हमने अल्फा का वैल्यू 5% वो सब आप लिख लेना, 2.306 हमें कितना वैल्यू दिया है दोस्तों 2.306, ये हमें परफेक्ट वैल्यू दिया हुआ है। अब मैं क्या करूंगा, जो मेरा टी का वैल्यू आया है और टी एट का जो वैल्यू है दोनों को कंपेयर करूंगा। देखो टी का ये आया ये, दोनों में से ग्रेटर वैल्यू कौन सा है दोस्तों, अल्फा का। और जब मैंने बोला कि जब भी अल्फा का वैल्यू ग्रेटर है, देखो ना टी एट का ग्रेटर है, तो यहाँ पे हमारा हाइपोथेसिस, हमारा जो भी हाइपोथेसिस है दोस्तों वो क्या आएगा, एक्सेप्टेड होगा। और अगर हमारा हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड है, आप आगे की स्टेप अच्छे से लिखना, तो हम क्या बोल सकते हैं कि ये जो मीन है वो क्या है, एक्सेप्टेड, मतलब वो परफेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत ही अच्छे से हमने पूरा का पूरा पार्ट कंप्लीट किया। उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरा का पूरा पार्ट आपको समझा होगा। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।